हाँ तो दोस्टो बृतनिया इंडस्ट्रीज के Q3 के नंबर आ चुके हैं तो उसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे और जानेंगे क्यों आपको बृतनिया इंडस्ट्रीज के ना इन्वेस्ट करना चेह यह या नहीं चली शुरू करते हैं तो दिके यहाँ पे जो रेवेन्यू का नंबर है वो पिछले कॉटर के कमपेरिजन में 0.9% से कम हुआ है और यह नंबर आया है 3574 करोट पे लेकिन जो प्राफिटेबलिटी है वो 3% से गिरी है और यह नंबर यहाँ पे 369 करोट पे आया है यहाँ पर अगर हम दिखेंगे तो कॉटली बिशित का जो पर्फॉर्मेंस वो हमें यहाँ पे थोड़ा चा अंडर पर्फॉर्मिंग लग रहा है लेकिन अगर हम येर आन येर बिशित की बात करेंगे तो वहाँ पे रेवेन्यू का नंबर 12% से बड़ा है और यह नंबर 35 574 करोट पे आया है लेकिन जो profitability है वो 18% से गिरी है और इसका नंबर 369 करोट पे आया है तो यहाँ पर अगर हम दिखेंगे तो जो 18% का net profit का नंबर गिरा है उसके पीछे का रिज़ा ने जो लगाता raw material की cost बढ़ रही है उसकी वज़ा से ये net profit का नंबर गिरा है तो देख ने को मिल रहा है और company हमेशे यही बोल रही है कि यह आने वाले टाइम पे यह consumer पे पास्टाउन हो जाएगा लेकिन अभी तक ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ है बाकि अगर हम देखेंगे हिंदुस्तान यूनिलिवर में भी raw material के cost बढ़ रहे थे लेकिन वहाँ पर उन्हा ने यहां पे बहुत ही बड़ा disappointment अपने shareholders को दिया है तो देखिए यहां पर जो result company के आये हैं मुझे लगता है कि short term में market काफी negative way में इस result पे react करेगा तो short term के लिए बिल्कुल भी बाये यहां पे नहीं करना चाहिए लेकिन अगर हम बात करेंगे long term investors की तो देखिए यहां पर अगर आपको invest करना और अच्छा correction होता भी है तो मेरे ख्याल से आपकी return expectation या तो highest single digit या फिर lower double digit चाहिए उससे ज्यादा आपकी return expectation ब्रिटेनिया से नहीं होनी चाहिए तो कि यहां पर एक fast growing company नहीं है एक slow growing company तो वहां पे आपके return expectation भी normal ही होनी चाहिए तो दोस्तों मे hope cut की Britannia Industries के Q3 के numbers के बारे में आपको सब कुछ पढ़ा चल गया होगा अगर आपकी कोई भी queries है तो आप comment कीजिए मैं जरूर आपके comment पर reply करूँगा ओके दोस्तों thank you have a nice day